Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे SSC CHSL और CGL 2020 के मैथ्स के फुल सिलेबस के बारे में, कैसे मैथ्स की तैयारी करें इसके बारे में हम लोग जानेंगे। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका फर्स्ट टाइम इस बार उनका एग्ज़ाम होगा, तो इसीलिए इस वीडियो में कंप्लीट बात करेंगे कि जीरो से Full Mark's तक आप कैसे पहुँचे, यानी कि 50 आउट ऑफ 50 मार्क्स के लिए आप कैसे तैयार करें। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग इस सेशन का। सबसे पहले तो आप समझिए कि मैथ्स का कहाँ पर कितना कितना वेटेज है। तो जब हम बात करते हैं SSC CGL की और SSC CHSL 2020 की, तो उसमें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का जो वेटेज है वो आपके, अगर मैं टीयर वन की बात करूं, चाहे वो CGL की बात हो चाहे वो CHSL की बात हो, इन दोनों एग्ज़ाम में जो है टीयर वन में यानी कि प्री के जो एग्ज़ाम होते हैं उसमें 25 क्वेश्चंस होते हैं 50 मार्क्स के लिए, यानी कि एक क्वेश्चंस के लिए आपको दो मार्क्स मिलते हैं। ठीक है, और मान के चलिए कि अगर आपका कोई क्वेश्चन रॉन्ग हो गया तो यहाँ पर निगेटिव मार्किंग भी होता है। और निगेटिव मार्किंग का मतलब क्या हो गया कि अगर आपका एक क्वेश्चन रॉन्ग है तो उसके लिए 0.50 मार्क्स आपके डिडक्ट हो जाएंगे। समझ रहे हैं? तो ये हो गया आपका टीयर वन में 25 क्वेश्चंस होते हैं 50 मार्क्स के लिए। अगर हम बात करें CGL के टीयर टू की, ठीक है, क्योंकि देखिए CGL में जो होते हैं वो आपके टीयर वन होते हैं और आपके टीयर टू होते हैं, तो इस टीयर टू में भी मैथ्स आता है, ठीक है, मैथ्स होते हैं और इंग्लिश होते हैं। तो इस टीयर टू में आपके 100 क्वेश्चंस होते हैं मैथ्स के और उसके लिए आपको कितना मार्क्स मिलता है, 200 मार्क्स मिलता है, यानी कि एक क्वेश्चन के लिए आपको दो मार्क्स मिलते हैं। लेकिन CHSL में कोई भी टीयर टू नहीं होता है आपका मैथ्स का। यहाँ पर टीयर टू के नाम पे आपका होता है डिस्क्रिप्टिव, जिसमें आपको एसे और आपको एप्लीकेशन ये सब लिखे जाते लिखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर आप समझ लिए कि 25 क्वेश्चंस 50 मार्क्स सी और CGL maths की बात करें मेंस की तो वहाँ पर 200 मार्क्स के होते हैं। तो CGL के पॉइंट ऑफ व्यू से मैथ्स एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, क्योंकि यहाँ पर टोटल जो है 250 मार्क्स के मैथ्स आते हैं अगर हम बात करें CGL की। और अगर CHSL की बात करें तो टोटल 50 मार्क्स के आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। तो ये आप समझ गए चार्ट कि किसमें कितना वेटेज है। अब देखिए कि मैथ्स में एक अच्छा स्कोर कितना होता है, मैथ्स के स्कोर के एनालिसिस थोड़ा करके आपको बताते हैं। देखिए CGL में क्योंकि आपको पता है कि 250 मार्क्स के आपके मैथ्स आते हैं, इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है मैथ्स में, समझ गए। तो अगर आप CGL की बात करें या आप CHSL की बात करें, क्योंकि CHSL में क्या होता है कि यहाँ पर जितना ज़्यादा आपका स्कोर आएगा उतना ज़्यादा आप सेफ हैं, आपका जॉब होने का चांसेस है।
तो CGL और CHSL की बात करें तो अगर आप 35 से कम मार्क्स ला रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपका मैथ्स वीक है, आप मैथ्स में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किए हैं। यानी कि अगर आपका स्कोर 30 के अराउंड में आ रहा है, 28 आ रहा है, 31 आ रहा है, तो ये एक बहुत ही जनरल स्कोर हो गया। क्योंकि आप भी जानते हैं कि SSC में अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो आपको मैथ्स अपना स्ट्रॉन्ग करना ही पड़ेगा, इसका कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है। क्योंकि मैथ्स ऐसा है कि जितना आपको आता है आपको पता भी चल जाएगा कि कितना आपका करेक्ट है, कितना आपका निगेटिव है, एक दो क्वेश्चंस को छोड़ दे तो। तो अगर आप SSC की तैयारी कर रहे हैं और अगर आप मैथ्स में 35 मार्क्स से अगर कम ला रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपका परफॉर्मेंस मैथ्स में अच्छा नहीं है। मैं आपको बहुत ही फ्रेंकली बता रहा हूँ। तो मैथ्स में आपको बहुत अच्छा से ध्यान देना पड़ेगा। तो इसको बैड के कैटेगरी में ही रखा जाएगा। तो आपको 35 से कम मार्क्स के लिए जनरल के लिए तैयारी नहीं करना है। अगर हम बात करें आपको 35 से 43 मार्क्स, ये अब जो ऐसा स्कोर है ये आपका गुड स्कोर होता है, ठीक है, ये आपका गुड स्कोर हो जाएगा अगर आप 35 से 43 के बीच में स्कोर कर रहे हैं, मतलब कि 37, 38, 41, 42 इस टाइप का अगर स्कोर कर रहे हैं तो ये भी गुड है। मतलब गुड में भी कैसा गुड है तो एवरेज गुड है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट को इतना के स्कोर तक तो आ ही जाता है, क्योंकि वो SSC का तैयारी कर रहे हैं और मैथ्स को लेकर वो कहीं ना कहीं सीरियस होते हैं। लेकिन ना आपको बैड के लिए जाना है, नहीं आपको गुड के लिए जाना है, आपको तो एक्सेलेंट के लिए जाना है। अगर आप मैथ्स में 43 प्लस अगर आपका स्कोर आता है तो आप समझिए कि आपका बहुत ही अच्छा मैथ्स है और आप जो है बहुत अच्छा स्कोर कर रहे हैं मैथ्स में। तो आपको इस 43 प्लस के लिए तैयारी करना है, क्योंकि मैथ्स में Full Mark's यानी कि 50 आउट ऑफ 50 भी बहुत सारे स्टूडेंट्स को आते हैं। लेकिन अगर, अगर अच्छे स्कोर की बात करें तो 45, 47, 50 इस टाइप के स्कोर आते हैं, तो आपको इसके लिए जाना है 43 प्लस में, इसके ऊपर आपका गुड है, एक्सेलेंट है आपका, मान के चल सकते हैं, ठीक है। तो ये स्कोर के बारे में आपको बता रहे हैं कि स्टूडेंट्स जो है इतने इतने मार्क्स, जैसे कि वो तैयारी भी कर रहे हैं तो वो अपने आप को किस तरीके से प्रिपेयर करें आने वाले समय के लिए, वो मैं आपको स्कोर के एनालिसिस करके मैं आपको बता रहा हूँ कि 35 के नीचे आपका एक तरह से बैड ही माना जाएगा। अगर आप 35 से 43 के बीच में कर रहे हैं तो गुड है, एवरेज गुड है, और अगर आप 43 प्लस में कर रहे हैं तो ये आपका एक्सेलेंट स्कोर माना जाएगा, ठीक है। अब देखिए जो SSC जो है आपने नोटिफिकेशन में जो आपको सिलेबस देता है उस सिलेबस को आपको बहुत ही अच्छे तरीके से ध्यान देकर पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि आप भी जानते हैं कि जो भी सिलेबस नोटिफिकेशन में आता है कहीं ना कहीं जो भी वो क्वेश्चंस पूछता है वो उसी के अराउंड में ही होता है, समझ रहे हैं। लेवल इसका 10th क्लास तक का ही होता है, मैथ्स का जो लेवल होता है वो 10th क्लास तक का होता है। ऐसा होता है कि आप सब कुछ जो है 9th 10th में आप पढ़ चुके हुए होते हैं, हल्का फुल्का कॉन्सेप्ट तो आपको ऑब्वियसली बात है कि आता ही होगा। तो आप ये नहीं बोल सकते हैं कि मैथ्स आपको आता ही नहीं है, क्योंकि आप मैथ्स 11th 12th में आप नहीं पढ़ सकते हैं, कॉमर्स में, ग्रेजुएशन में नहीं पढ़ सकते, लेकिन आपने 9th और 10th में तो मैथ्स पढ़ा ही होगा। तो ऑब्वियसली बात है उसी लेवल का भी क्वेश्चन रहता है, लेकिन उससे थोड़ा अब एडवांस मतलब अच्छे तरीके का आता है क्वेश्चन।
तो देखिए नंबर सिस्टम से आपके चैप्टर आते हैं, क्वेश्चंस क्या-क्या आते हैं, तो यहाँ से आपका whole number, decimal, fraction, relationship between numbers, ये आपका चैप्टर हो गया। उसके बाद फंडामेंटल अर्थमेटिक, अर्थमेटिकल ऑपरेशंस, इससे आपके जो है अच्छा खासा क्वेश्चन आता है, क्योंकि यहीं पर इंपॉर्टेंट चैप्टर्स अर्थमेटिक के आते हैं। Percentage, ratio and proportion, square roots, average, simple interest, compound interest, profit and loss, discount, business partnership, mixture and alligations, time and distance, time and work. तो ये सारे चैप्टर्स अर्थमेटिक के कैटेगरी में आते हैं, जिसको आपको बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ना है, समझ गए। उसके बाद देखिए एडवांस मैथ्स की बात करें तो अलजेब्रा से आपका बेसिक अलजेब्रिक आइडेंटिटीज आते हैं, आपके एलिमेंट्री सर्ड्स आते हैं, ग्राफ्स ऑफ लीनियर इक्वेशंस आ जाते हैं। ज्योमेट्री से आपको उसी तरीके से ट्रायंगल, उसके बहुत सारे सेंटर्स जो होते हैं, कंकरेंस और and similarities of triangles, circle, उसके कॉर्ड, टेंजेंट, ठीक है, angle subtended by chord of a circle, common tangent of two और मोर सर्किल्स। तो ज्योमेट्री में कहीं ये आपका टोटल सिलेबस है, इसी के अराउंड में आपका क्वेश्चन आता है। फिर आपका आता है मेंसुरेशन। मेंसुरेशन से देखिए टीयर वन में तो मेंसुरेशन से इजी ही क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन अगर हम सीजीएल टीयर टू की बात करें तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, दस से बारह क्वेश्चन आते हैं, यानी कि बीस से चौबीस मार्क्स के आपके मेंसुरेशन से क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पर जो है आपका triangle, quadrilateral, regular polygon, circle, right prism, right circular cone, right circular cylinder, sphere, hemisphere, rectangular, ठीक है। उसके बाद आपका पिरामिड, स्क्वायर बेस, ये सब आपके मेंसुरेशन में चैप्टर्स हैं, ये सब आपको अच्छे तरीके से पढ़ना है, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्री आते हैं, ट्रिग्नोमेट्री से भी ये सारे चैप्टर्स हो गए आपके। उसके बाद आपका डीआई आता है, और यहाँ से भी अब तो पहले तो डीआई आपके इजी भी आते थे, अब बहुत कैलकुलेटिव जो है आपके डीआई आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर histogram, frequencies, polygon, bar diagram, pie chart, use of tables, इससे जो है आपके डीआई के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो रिसेंट में जो ट्रेंड है जो कि टीसीएस जो लेकर आया है वो ये है कि क्वेश्चन तो आपके इजी पैटर्न पे रहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो उसका कैलकुलेशन होता है वो बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव और लेंदी होता है। तो आपको इस चीज़ पे भी ध्यान देना है। लेकिन ये है आपके सिलेबस जिसको आपको आने वाले समय में बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट करना है, ठीक है। अगर हम मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें, क्योंकि बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि सर एडवांस मैथ्स को अच्छे से पढ़ा जाए या अर्थमेटिक को अच्छे से पढ़ा जाए, तो देखिए आपका जो रेशियो होता है वो 40 और 60 के रेशियो में होता है, ठीक है। अगर आप देखिएगा तो अर्थमेटिक से अगर आप, आप अभी रिसेंट में ही आपका CHSL का एग्जाम हुआ है या CGL का एग्जाम हुआ है, उसमें आप देखेंगे तो अर्थमेटिक से मोटा-मोटी आपके 20 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। 50 मार्क्स में से 20 मार्क्स जो हैं आपके जो हैं 20 मार्क्स ये अर्थमेटिक चैप्टर से ही आते हैं, जिसमें आपका ये सभी चैप्टर्स दिए हुए हैं ना।
यहाँ पर जो मैंने आपको बताया है परसेंटेज, प्रॉफिट एंड लॉस, ये सब, इससे आपके टोटल 20 मार्क्स के आ जाते हैं। बाकी अलजेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री, मेंसुरेशन, ठीक है, ज्योमेट्री, इन सभी से जो है आपके जो हैं वो अराउंड 25 मार्क्स के आ जाते हैं। और वही DIA जो हो गया आपका, उससे 5 से 6 मार्क्स आपके आ जाते हैं, ठीक है, 6 मार्क्स के ही अराउंड में आपके क्वेश्चंस आते हैं। तो ये आपका मोटा मोटी फिगर है, इसीलिए आप ऐसा नहीं है कि आप एडवांस मैथ्स को अच्छे से पढ़ें और अर्थमेटिक को ईजी मिले, या अर्थमेटिक को आप अच्छे से पढ़ें एडवांस को ईजी मिले। आपको इन दोनों पे कमांड करना है, समझ रहे हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि अगर आपका फोकस CGL की तरफ है, क्योंकि ये वीडियो CGL वाले भी देख रहे होंगे, जो आने वाले समय में CHSL हैं उसके लिए भी देख रहे होंगे स्टूडेंट, CPO वाले भी देख रहे होंगे, सबका पैटर्न आपका सेम है। तो आपको इन दोनों को अच्छे तरीके से देना है। और अगर CGL वाले अगर इसको देख रहे हैं तो आपको समझना होगा कि आपको जो तैयारी करना है वो सिर्फ टीयर 1 के लिए ही नहीं तैयारी करना है, ठीक है, क्योंकि CHSL के लिए, क्योंकि CHSL तो आपका सिर्फ और सिर्फ टीयर 1 में ही आता है, तो आप टीयर 1 के ही हिसाब से तैयारी करेंगे। लेकिन जो CGL वाले हैं वो टीयर 1 एंड टीयर 2 इन दोनों की तैयारी एक साथ में करेंगे। जैसे कि CHSL वाले अगर देखेंगे तो वो अगर प्रैक्टिस करेंगे तो वो ज़्यादा से ज़्यादा ईजी, मॉडरेट और थोड़ा सा एडवांस आप क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। लेकिन CGL वाले हैं उनको तो मॉडरेट भी करना है और उनको एडवांस लेवल का भी क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो ये थोड़ा सा आपका डिफरेंस रहेगा, समझ गए। अब बात आती है कि तैयारी की जाए तो कैसे की जाए, ठीक है, क्योंकि अभी तो जान रहे हैं कि अभी 2020 का जो है CHSL का नोटिफिकेशन आया है, जिसका लास्ट डेट आपका 12 या 15 दिसंबर तक है, आप फॉर्म भर सकते हैं। एग्ज़ाम आपका अप्रैल में है। मोटा मोटी जो है मुझे लगता है कि दिसंबर लास्ट तक में आपका CGL का भी नोटिफिकेशन ऑफिशियली आ जाएगा और उसका भी एग्ज़ाम जो है वो कहीं ना कहीं मई और जून के आसपास ही होगा आपका, ठीक है, मई या जून के आसपास ही मुझे लगता है कि आपका हो जाएगा CGL का भी एग्ज़ाम। तो आप समझिए कि आप अगर मैं CHSL के ही हिसाब से चलूँ तो 150 डेज़ अभी भी आपके पास हैं और ये 150 डेज़ इनफ है आपको एक बार पूरे चीज़ों को कंप्लीट करने के लिए और उसको एक बार अच्छे तरीके से रिवीजन करने के लिए मोर देन सफिशिएंट है, ठीक है, प्रेशर लेना नहीं है। तो बात वही आती है कि तैयारी करें तो कैसे करें, इसके बारे में समझना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए 150 डेज़ के लिए आपको अपने आप को थोड़ा सा माइंड में इन सब चीज़ों को ध्यान में रखना है कि आपको मैथ्स में 3 घंटा का पढ़ाई रेगुलर बेसिस पे करना है, 3 आवर्स, ठीक है। आपको ना 3 आवर्स से ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है, ठीक है। और देखिए मिनिमम आपको दो घंटा तो देना ही है। हो सकता है कि किसी दिन आप ज़्यादा बिजी हैं तो तीन घंटा आप नहीं दे पाएँ, तो आप दो ही घंटा दें, लेकिन ऐसा होना चाहिए कि आपका हर दिन मिनिमम दो घंटा देना है और मैक्सिमम तीन घंटा देना है। इसी के बीच में आपको पढ़ाई आने वाले 150 डेज़ के लिए आपको करना है, समझ रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैथ्स में आपको 50 आउट ऑफ 50 आए और टीयर टू में 190 प्लस में आए, तो आप अभी से ही ती-, दो से तीन घंटा के बीच में आपको रेगुलर पढ़ाई करना है। आपको रिवीजन एकदम कंटिन्यूअसली, ये मैं आपको भी बताने वाला हूँ कि रिवीजन कैसे करना है। तो रिवीजन आपको बहुत ही अच्छे तरीके से एकदम बांध के चलना है, करना है, क्योंकि ये कुछ बेसिक चीज़ है जो कि हर एक टॉपर अपने रूटीन में फॉलो करते हैं, ठीक है। उसके बाद एक प्रॉपर मैथ्स का नोटबुक आपको बनाना है, नहीं बनाया है तो आप ले लीजिए और उसको आप एकदम स्टार्ट कीजिए बनाना। और आपको जो है स्पीड पे ध्यान देना है, ठीक है। स्पीड पे ध्यान देने के लिए आपको मेंटल कैलकुलेशन करने की ज़रूरत है। हर चीज़ के लिए आपको पेन और पेपर उठाने की ज़रूरत नहीं है। अगर मान के चलिए कि यहाँ पर अगर आपको दिया हुआ है 55 इंटू ट्वेंटी एट, अब इसको आपको सॉल्व करना है तो आपको मेंटली करने की कोशिश करना है, समझ रहे हैं, पेन पेपर उठा के नहीं। अगर आप किसी क्वेश्चंस को देख भी रहे हैं तो आप कोशिश कीजिए कि आप उसको ओरली सॉल्व करें, थोड़ा इस पर भी आपको ध्यान देना है ताकि आपका कैलकुलेशन पे स्पीड ध्यान रहे, ठीक है। और इसके लिए आप सबसे अच्छा यही है कि आप जो है वन से लेकर हंड्रेड तक का आप स्क्वायर रूट याद कर लें, ठीक है। आप स्क्वायर याद कर लें। अब आप बताइए कि आपको अभी तक 50 तक तो याद होगा ही। अगर आप हर दिन दो भी अगर याद करेंगे तो 150 डेज में तो आप 300 तक याद कर सकते हैं। तो इसीलिए 1 से 100 तक आपको इजीली याद हो जाएंगे, तो इस पे आपको फोकस करना है। एक से लेकर 100 तक आप एकदम याद कीजिए जो है स्क्वायर। उसके बाद जो है वन से लेकर थर्टी तक का आप टेबल याद कर लीजिए, क्यूब रूट वन से लेकर थर्टी तक कर लीजिए। और जो है कुछ कुछ सिंप्लीफिकेशन ये सब के ट्रिक आते हैं, उस पर आप कंटिन्यूअसली जो है थोड़ा सा प्रैक्टिस कीजिए। तो ये तीन चीज़ रिसेंट के टाइम पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जहाँ पर इन सब चीज़ों को आपको ध्यान देना है। तो ये है मेन चीज़। अब देखिए मैथ्स के लिए बेस्ट बुक आपके लिए क्या-क्या रहने वाले हैं। बहुत सारे बुक्स का भी आपको जमावड़ा अपने घर पे नहीं करना है कि ये नहीं कि बहुत सारे बुक्स लेके आए हुए हैं आप और आप कंफ्यूज हो गए अपने आप से ही कि क्या पढ़ें, ठीक है। सबसे ज़रूरी है कि आप कौन-कौन से बुक लें जो हर एक एसएससी का एस्पिरेंट फॉलो करता है, जो सिलेक्शन भी लेता है, उनके पास उन्हीं के द्वारा रिकमेंड है। मैं हमेशा रिकमेंड किया हूँ आपको कि आप किरण पब्लिकेशन का चैप्टर वाइज आप ले लें, या तो आप राकेश यादव का चैप्टर वाइज ले लें, ठीक है। ये दो चैप्टर वाइज में से किसी भी एक चैप्टर, चैप्टर वाइज को ले लें, और मेरे तरफ से अगर मैं बोलूं तो आप राकेश यादव का ले सकते हैं, क्योंकि राकेश यादव में क्या है कि जो उसका सॉल्यूशन है वो बहुत अच्छे लेवल का दिया हुआ है, तो आप अच्छे से ट्रिकी वे में जैसा आपको रिसेंट टाइम में जो कैलकुलेशन चाहिए उस हिसाब से सॉल्व किया गया है, तो आप अच्छे से कर सकते हैं। तो इन दोनों बुक में से कोई एक बुक आप ले लें। राकेश यादव की क्लास नोट्स ले लेंगे तो किसी भी चैप्टर को कैसे बनाना है वहाँ पर आपको आइडियाज़ मिल जाएंगे उस क्लास नोट्स से कि कैसे कैसे हमको करना है, ठीक है। उसके बाद आपको जो है एडवांस मैथ्स के जो क्वेश्चंस हैं, ठीक है, 2000 प्लस क्वेश्चन एंड उसका सॉल्यूशन आप SSC CRACKERS यानी कि मेरा मैंने भी आपके लिए बनवाया है तो आप वहाँ से वो भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप कर लीजिए, क्योंकि इसके बारे में अब ये कैसे लेना है ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा ये कैसे लेना है। तो ये चीज़ जो है आप इतना ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर मैंने भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन और 100 एक्सपेक्टेड क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए आपको बनवाया है, ठीक है। उसके अलावा क्या है कि जो रिसेंट में टीसीएस ने जितना भी एग्ज़ाम लिया है, चाहे वो SSC CGL का हो, CHSL का हो, CPO का हो, किसी का भी एग्ज़ाम हो जिसमें मैथ्स आपका आता है, आप उसके सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ये ऐसा है कि एक दिन का ये काम नहीं है, ये आने वाले 150 डेज़ में आपको कंप्लीट करना है बस, समझ गए। इसके हर एक चैप्टर के हर एक क्वेश्चंस को आपको बनाना है। हर एक चैप्टर में मोटा मोटा मानिए आप परसेंटेज में है तो 300 क्वेश्चंस होंगे तो वो बना जाना है। टाइम है, आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। रिसेंट में जितना एग्जाम हुआ है उसको आप सॉल्व कर लेंगे। मैंने आपको जो भी मटेरियल दिया है आप इसको कर लेंगे। बस इतना ही आप करके चलिए, आपको डेफिनेटली है 50 आउट ऑफ 50 टीयर 1 में आ जाएगा, ठीक है। 190 प्लस जो है आपको टीयर 2 में भी आ जाएगा सीजीएल के, ठीक है, जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। अब देखिए स्टूडेंट को सबसे पहले ये मुझे बताना बहुत ज़रूरी है कि वो कैसे बनाए, ठीक है, कैसे बनाए मैथ्स के किसी भी चैप्टर को, यानी कि चैप्टर कैसे बनाए Starting से, ये मैं आपको बता रहा हूँ, और कैसे रिवीजन करें ये मैं आपको थोड़ा एग्जाम्पल देख के साथ मैं आपको थोड़ा समझाता हूँ, तो ध्यान से इसको देखिए। जैसे कि मान के चलिए कि आप निकाले हैं परसेंटेज चैप्टर, पहला चैप्टर है आपका परसेंटेज, और कहाँ से आप बना रहे हैं, तो आप बना रहे हैं राकेश यादव की बुक से आप बना रहे हैं परसेंटेज का चैप्टर। अब उसमें देखिए 300 क्वेश्चन दिए हुए हैं, यहाँ पर तो आपको मैंने एग्जाम्पल के लिए टोटल 80 क्वेश्चंस लिया है, मान के चलिए कि 300 क्वेश्चन दिया हुआ है। अब आपको तो आपको मैंने बताया है कि आपको 3 आवर्स डेली पढ़ना है, मिनिमम 2 our maximum 3 hours. अगर आप ईमानदारी से भी पढ़ेंगे, अगर ईमानदारी से अगर आप पढ़ेंगे और चैप्टर बनाना स्टार्ट करेंगे तो मुझे लगता है कि मिनिमम टू एंड हाफ आवर, मैं बीच का एवरेज ले रहा हूँ जो टाइम आपको, ये इतने घंटे में आप मिनिमम जो है 50 क्वेश्चंस तो आप इजीली बना सकते हैं। अब मान के चलिए कि 300 क्वेश्चन दिया हुआ है, हर एक दिन में 50 बना रहे हैं, तो आप 6 डेज में कंप्लीट कर लेंगे बहुत ही इजीली। आपको Starting में लगेगा कि अरे बाप रे इतना क्वेश्चन दिया हुआ है, कैसे बनाया जाए, कैसे क्या किया जाए, लेकिन नहीं, आप अगर एक एक क्वेश्चंस को बनाएंगे, इससे फ़ायदा ये होगा कि जितना क्वेश्चंस आप Starting में बनाएंगे तो आपके पास नंबर ऑफ वैरायटी ऑफ जो टाइप के क्वेश्चन होते हैं वो आप सॉल्व करते जाएंगे। अब देखिए, मान के चलिए यहाँ पर तो मैंने 80 तक लिया है। आप पहला क्वेश्चन बनाए इजी था, दूसरा बनाए इजी था, तीसरा बनाए इजी था, चौथा आपको हार्ड लगा तो आपने बुक में ही स्टार मार्क कर लिया। पांचवा इजी है, छठा इजी है, सातवां हार्ड है, स्टार मार्क कर लिया। आठवां इजी है, नौवां इजी है, ये स्टार मार्क कर लिया। मान के चलिए यहाँ यहाँ ये सब क्वेश्चंस जो हैं स्टार मार्क आपने कर लिया, इतना इतना टाइप का क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, ठीक है। अब ये स्टार मार्क दो टाइप के होंगे। पहला टाइप का तो ये होगा, जैसे मान के चलिए कि कोई एक टाइप का क्वेश्चन आपसे बार बार पूछ रहा है, क्योंकि आप अगर चैप्टर वाइज बनाएंगे तो उसमें क्या होता है कि एक ही टाइप के 10-20 क्वेश्चंस होंगे। तो मान के चलिए कि यहाँ पर आपको लगा कि पहला ये नया टाइप का क्वेश्चन है तो इसको आपने स्टार मार्क किया। आपको लगा कि दूसरा सेम टाइप का है, रहने दीजिए, तीसरा सेम टाइप का है, चौथा नया टाइप का क्वेश्चन है, स्टार मार्क कर लिया। पांचवा सेम टाइप का है, छठा सेम टाइप का है, ये आपने स्टार मार्क कर लिया। अब आपने देखा कि ये क्वेश्चन आपका, तो इस टाइप से आपने स्टार मार्क बहुत सारे क्वेश्चंस को आपने कर लिया। अब ये एक अलग कलर पेन से आपने किया, ठीक है। तो मान के चलिए कि इस 80 क्वेश्चंस में आपको मिला कि आपको 8 टाइप का क्वेश्चंस आपको मिला कि 8 टाइप का क्वेश्चन है ये, समझ गए, 8 टाइप का आपको क्वेश्चंस मिल गया। तो ये आपने मान के चलिए कि ब्लैक पेन से आपने टिक किया है। तो यहाँ से आपके कितने टाइप के क्वेश्चन निकल गए 80 तक में, 8 टाइप के क्वेश्चन निकल गए। अब 300 क्वेश्चन दिया हुआ है, तो मान के चलिए कि आपके पास टोटल 40 टाइप के क्वेश्चंस हो जाएंगे, ऐसे 40 टाइप के क्वेश्चन जो कि उस पैटर्न पे क्वेश्चन पूछता है। तो ये 40 हो गए। तो ये पहला हो गया आपका स्टार मार्क लगाने का। अब दूसरे कलर का पेन आपको यूज करना है। अब मान के चलिए कि तीसरा हार्ड क्वेश्चन है, ये आपका हार्ड क्वेश्चन है, ये आपका हार्ड क्वेश्चन है, ये भी हार्ड है, ये भी हार्ड है, ये भी हार्ड है, तो ये सब हार्ड है, बाकी सब नॉर्मल है। तो आपको 80 तक में कितने मिल जाएंगे, आपको मान के चलिए 20 क्वेश्चंस ऐसे मिले जो कि आपको लगे कि ये क्वेश्चन में थोड़ा टाइम लग रहा है या इसको मुझे रिवाइज करना है, तो ये हार्ड क्वेश्चन हो गए आपके। तो अब आप समझिए कि पूरे एक चैप्टर में से आपके 40 क्वेश्चंस तो ऐसे हो गए जो कि टाइप वाइज क्वेश्चन हो गए, जो आपने खुद से ही प्रिपेयर किया, आपको लगा है कि ये सेम टाइप का क्वेश्चन है, ठीक है, इतने इतने टाइप के हैं, तो 40 टाइप के वो क्वेश्चंस हो गए। दूसरा आपने ऐसा स्टार मार्क लगाया है कि जो हार्ड क्वेश्चन है, तो 300 क्वेश्चन में मान के चलिए कि आपको 80 ऐसे क्वेश्चंस लगे जो कि आपको लगे कि ये इसमें टाइम लग रहा है, ये हार्ड क्वेश्चन हो गए। तो आप सोचिए कि आपके पास खुद का जो है स्टार मार्क क्वेश्चंस टोटल कितना हो गया, वो हो गया आपके पास 120 क्वेश्चंस। इसमें दो टाइप के हैं, टाइप वाइज क्वेश्चन और हार्ड क्वेश्चन। तो अब आप जब नेक्स्ट टाइम बनाएंगे तो आपको इन 300 क्वेश्चन को बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो अब आपने क्या किया, चैप्टर को छोटा कर लिया। 300 क्वेश्चन बनाने में आपको 6 डेज लग रहे थे, अब आपको मात्र 120 क्वेश्चन या 100 क्वेश्चन के आसपास अब आपको रिवाइज करना है, क्योंकि वही स्टार मार्क क्वेश्चन है और आपको इसी को रिवीजन करते रहना है, समझ रहे हैं। और इसको आपको करने में ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन अब लगेगा। अब ऐसे ही ऐसे ही करते करते क्या होगा, एक टाइम आएगा कि ये 120 क्वेश्चन जो है मात्र 20 से 30 ही क्वेश्चन होगा जो आप हर 2-3 घंटा में भी आप उसको रिवाइज कर सकते हैं। तो आप फुल्ली कमांड कर लेंगे किसी भी चैप्टर्स को, समझ रहे हैं। उम्मीद है कि आप समझ पा रहे होंगे मेरे पॉइंट्स को मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ आपको। ऐसे ही रिवाइज किया जाता है, ये सब टॉपर्स वाली एकदम बेसिक चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। अब देखिए रिवीजन कैसे करेंगे, तो ये देखिए, अब देखिए कि आपको कैसे करना है। जैसे आपने पहला चैप्टर बनाया परसेंटेज, आपने ईमानदारी से सेवन डेज में उस चैप्टर को कंप्लीट कर लिया और यहाँ से आपके 120 क्वेश्चंस निकल कर आए जैसा कि मैंने आपको बताया। अब आप दूसरा चैप्टर बना रहे हैं प्रॉफिट एंड लॉस, उसमें भी आपने सेवन डेज का टाइम दिया, उसी तरीके से आपका 120 क्वेश्चंस यहाँ से भी निकल गया आपका। अब जब आप स्टार्ट करेंगे किसी भी थर्ड चैप्टर को, तो उसको स्टार्ट करने से पहले आप वापस से परसेंटेज के वो स्टार मार्क क्वेश्चंस जो आपने यहाँ पर 120 क्वेश्चंस निकाले थे उसको आपको बनाना है, 120 क्वेश्चंस को रिवीजन करना है, तभी आप किसी तीसरे चैप्टर पे हाथ लगाएंगे। अब सिंपल इंटरेस्ट छोटा चैप्टर है, इसको आपको बनाने में पाँच दिन लगा और इसको बनाने में पाँच दिन लगा और यहाँ से केवल आपके 50 क्वेश्चन ही स्टार मार्क निकले, ठीक है। जब आप नेक्स्ट चैप्टर बनाएंगे तो उसके बाद जो है वापस से इस प्रॉफिट एंड लॉस वाले चैप्टर को आपको रिवाइज करना है दो दिन में, जो कि आपने 120 क्वेश्चंस स्टार मार्क के निकाले थे। तो इस तरीके से आपका क्या है कि हर बार आपका एक नया चैप्टर भी स्टार्ट हो रहा है और साथ में पुराने वाले का रिवीजन भी हो रहा है। और अगर आप इस तरीके से रिवीजन नहीं करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि आप समझिए कि सेवन डेज पहले आपने परसेंटेज बनाया, फिर आपने प्रॉफिट एंड लॉस बनाया और बिना रिवाइज किए सिंपल इंटरेस्ट बनाएंगे, तो सोचिए कि इस चैप्टर को बनाए हुए कितना टाइम हो चुका है ऑलरेडी। बात को समझ रहे हैं कि इस चैप्टर को बनाए हुए तो ऑब्वियस सी बात है कि पढ़ा हुआ चीज़ भी आप भूल जाएंगे, बहुत सारे स्टेप्स भूल जाएंगे। इसीलिए तो आप जब क्वेश्चन देखते हैं तो मान के चलिए कि अभी आपने मेरी इस वीडियोस को देखा है और आपने समझा है कि किस तरीके से आपको बनाना है, और मान के चलिए कि कोई बच्चा एज यूजुअल ऐसे ही बना रहा है कि आपको परसेंटेज बनाया, प्रॉफिट एंड लॉस बनाया, सिंपल इंटरेस्ट बनाया, सब चैप्टर को बना लिया, रिवीजन किया ही नहीं, तो बताइए कि जब वो आज से एक दो महीना पहले जो चैप्टर पढ़ा था क्या वो बना सकता है? फिर भी तो आप वो तो वहीं फिर खड़ा हो गया है कि नहीं। इसीलिए अगर आप इस तरीके से करते चलेंगे तो एग्जाम के टाइम पे रिवीजन का टेंशन खत्म हो जाएगा। और ये मेरा गारंटी है कि आपसे मतलब आप सभी क्वेश्चंस को इजीली बना सकते हैं, क्योंकि सब क्वेश्चन आपके माइंड में चल रहा होगा, समझ गए। तो Starting में आपको इसी तरीके से करना है और मोटा मोटी मुझे लगता है कि 100 डेज के अंदर में आपका ये सब कंप्लीट हो जाएगा, समझ रहे हैं। तो इस तरीके से आपको रिवीजन करते चलना है, प्रॉफिट एंड लॉस, परसेंटेज, फिर एक नया चैप्टर, जो भी मन करे आपको उस तरीके से आप इसको कीजिए। उम्मीद है कि कैसे रिवीजन करना है आप समझ गए हैं।
उसके बाद देखिए अब ये चैनल की बात आती है तो जब भी मैं स्टार्ट करूंगा, ठीक है, क्योंकि अभी तो वीडियो मैं नहीं बना रहा हूं क्योंकि इसके पीछे बहुत सारे रीज़न है, क्योंकि मैं खुद अपने ही लाइफ में बहुत ज़्यादा बिजी हूँ, पर्सनल लाइफ में, इसलिए मैं थोड़ा चैनल से हटकर मैं थोड़ा सा बैक साइड पे कुछ काम कर रहा हूँ जिसकी वजह से बिजी है। लेकिन जब भी, भी स्टार्ट होगा, उम्मीद है कि नवंबर से स्टार्ट तो हो ही जाना है, नवंबर लास्ट से, तो चैनल पे क्या-क्या मैथ्स के होंगे तो वो भी मैं आपको थोड़ा बता दे रहा हूँ कि मेरा काम यही होगा कि आपका जो है जितने भी चैप्टर दिए हुए हैं, percentage, profit and loss, algebra, trigonometry, चाहे वो अरिथमेटिक के हर एक चैप्टर और एडवांस मैथ्स के हर एक चैप्टर का, हर चैप्टर का हंड्रेड क्वेश्चंस को करवाना है, ठीक है, हंड्रेड क्वेश्चंस को करवाना है अच्छे तरीके से। और जो भी रिसेंट में आपका 18 में 19 में जो एग्जाम हुआ है उसके सभी क्वेश्चंस को आपको जो है सॉल्व करवा देना है, ठीक है, इतना करवाना है। ये चैनल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो मैं इसको अच्छे से निभाऊंगा आने वाले टाइम में, समझ गए। तो ये सब हो जाएगा। बाकी वेबसाइट जब मेरा आ जाएगा खुद का तो आप वहाँ से प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, वहाँ पे डेली मैथ्स के क्वेश्चन आएंगे। तो इस तरीके से आपको मैथ्स को बनाना है और जो है आपको रिवीजन करना है, समझ गए। एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि देखिए मैथ्स ऐसा चैप्टर है कि आप कितना भी पढ़ेंगे कुछ कुछ क्वेश्चंस होंगे जिसमें आपको प्रॉब्लम होगा, तो वैसे क्वेश्चंस आपको कभी भी मिल जाए, जैसे मान के चलिए कि आपने अलजेब्रा को बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ा भी, एक दो बार आपने रिवाइज भी किया, बट फिर भी आपने किसी क्वेश्चन को देखा और आपको प्रॉब्लम आ गया, तो आप उस क्वेश्चन को कहीं नोट डाउन कर लेंगे। यहाँ पर हर एक चीज़ की बात हुई है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे ध्यान से तो यहाँ पर मैंने आपको तीन घंटे के बारे में भी बताया कि कैसे पढ़ना है, रिवीजन कैसे करना है ये भी मैंने आपको समझा दिया है। अब ये जो नोटबुक है, ये नोटबुक का क्या काम है ये थोड़ा मैं बता दूं। तो इस नोटबुक में क्या-क्या जाएगा, सबसे पहला चीज़ तो आपके इस नोटबुक में क्या जाएगा कि जो भी आपने क्वेश्चंस को स्टार मार्क लगाया है, ठीक है, नया आपको कोई भी टाइप का क्वेश्चन जो दिखा है, जो आपको मैंने बताया कि 120 क्वेश्चंस जो हैं आपके, उसमें दो टाइप के हैं, एक तो आपके हार्ड क्वेश्चन है और एक तो आपके टाइप वाइज क्वेश्चन है। तो टाइप वाइज क्वेश्चंस को यहाँ पर नोट डाउन करना है, हर एक चैप्टर का 40-30 क्वेश्चन को आपको नोट डाउन करना है, ताकि खुद का एक नोट्स बनाना है कि जब आप रिवीजन का टाइम आएगा तो वो आप एक बार इसे परसेंटेज पढ़ना है, तो परसेंटेज का आपने 40 क्वेश्चन यहाँ पर 40 टाइप का आपने रखा है, तो जब आप रिवीजन करेंगे तो तुरंत एक बार 40 क्वेश्चन को आप गो थ्रू हो जाएंगे, पूरा चैप्टर का हर टाइप का क्वेश्चन ही आपने सॉल्व कर लिया है। तो इस नोटबुक में 40 क्वेश्चंस जो आपके टाइप वाइज होंगे, वैसे वैसे एग्जाम्पल के तौर पे ये 40 है, बाकी 30 भी हो सकते हैं, 50 भी हो सकते हैं, तो ऐसे ऐसे इस नोटबुक में आपको लिखना है। दूसरा चीज क्या लिखना है कि जो हार्ड क्वेश्चंस वाले हैं उस हार्ड क्वेश्चंस में जब आप दोबारा रिवीजन करेंगे, जैसे आपने पहली बार में तो आपने 80 क्वेश्चंस हार्ड टाइप के निकाल लिए, जब दूसरी बार आप बनाएंगे तो आपको यहाँ पर निकला 40 क्वेश्चन, तीसरी बार बनाएंगे तो आपको 20 क्वेश्चन निकला हार्ड। तो जब एकदम न्यूनतम पॉइंट पे आ जाए, 30 से कम आपके हार्ड क्वेश्चन जब आपके आ जाए, तो इसको भी यहाँ पर नोट डाउन कर लीजिए, वो भी आपको काम ही आएंगे।
ठीक है। तो यहाँ पर ये नोटबुक होगा। मेहनत तो करना पड़ेगा, क्योंकि बिना मेहनत, क्योंकि कंपटीशन इतना ज़्यादा है, कट ऑफ इतना ज़्यादा जा रहा है कि आपको मेहनत तो करना ही पड़ेगा, समझ गए। उसके बाद क्या है कि जब आप मॉक टेस्ट बनाएंगे, और मॉक टेस्ट जब ये बात का बात है, मॉक टेस्ट बनाएंगे उसमें भी कोई क्वेश्चंस आपको दिखेगा तो वो भी आपको नोट डाउन करते चलना है। बस आप इतना कर लीजिए, आपको मैं लिख कर दे सकता हूं कि आप जो है, चाहे आप, आपको विश्वास नहीं होता, आप किसी भी इंटरव्यू का वीडियो देखेंगे, मैंने जो कुछ भी बताया है वही सब आपको पूरे यूट्यूब में ही मिलेगा। और ये सब बात मैं कितने सालों से बता रहा हूँ, ठीक है। स्टूडेंट जो हैं, ऐसा होता है कि अगर वीडियोस अगर का व्यू अगर टेन थाउजेंड गया है तो इस टेन थाउजेंड में से जो है ओनली हंड्रेड ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो कि हर एक बात को फॉलो करते हैं। और इस बार भी आप देखिए, जब आपका SSC CHSL का एग्ज़ाम हुआ है और मैंने वन सिक्सटी तक का आपको प्रॉमिस किया था और मैंने आपको उसके ऊपर कैसे मार्क्स लेना है वो भी मैंने बताया, तो इस बार चैनल से one eighty highest marks, highest marks गया है आपका CHSL का, ठीक है। सेकेंड हाईएस्ट वन सेवेंटी टू गया है, मैंने Telegram पे भी स्क्रीनशॉट भेजा था आपको। तो इस तरीके से पढ़ना है आपको, ठीक है। तो अभी अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में आपको सिलेक्शन दिलवाने में ये चैनल बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है, ठीक है। तो इसीलिए इस वीडियो को लाइक करके आप थोड़ा सा मोटिवेट कीजिए मुझे, ठीक है। वीडियोस को शेयर करके उन लोगों तक भी पहुंचाइए जो लोगों को मैथ्स कैसे पढ़ना है, किस तरीके से पढ़ना है, जो मैथ्स को लेकर घबराते हैं, वो सब चीज़, वो सब स्टूडेंट्स देखें और उनको लगे कि अच्छा इस तरीके से करना है, समझ गए। तो उम्मीद है कि ये वीडियो देखने के बाद आपको बहुत कुछ समझ में आया होगा। कुछ भी डाउट्स है तो कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि मैं आपके हर एक कमेंट को पढ़ता हूँ, ठीक है। बाकी मैं धीरे-धीरे आपको English, GK, current affairs, reasoning सब चीज़ के बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.